Assalamu alaikum, आज mathematics में exercise 12D हमें करनी है, अब 12D में question number first हमें हमें करनी है, question number first क्या कहता है, how much time has passed, कि कितना time pass हुआ है, ठीक है, अब कहां हमें time दिया होगा है, जैसे हमारे पास first part है, from 11.40am to 12.10pm, अब क्या कहता है, कि 11.40am से 12.10pm ता कितना time pass हुआ है, ठीक है, वो हमें निकालना इसी तरीके से B part, C part, D part, D part दिया है, अलग-अलग time हमें दिया है, और हमें बताना है कि बताओ, इस time चले कि इस time तक कितना time pass हुआ है, ठीक है, इसी को हम discuss करेंगे, first part हमारे पास क्या है, first part हमारे पास है, from 11.40am to 12.10pm, ठीक है, अब 11.40am से 12.10pm तक हमें बताना कितना time हु हमने 11.40am to 12.00, ठीक है, 11.40am से 12.00 तक, यानी 11.40 से 12.00 तक, कितना 20 minutes होते हैं, ठीक है, 11.40am से 12.00 तक 20 minutes होते हैं, ठीक है, step second में क्या किया है, फिर हमने 12.00 से आगी का count करेंगी, ठीक है, 12.00 तक हमने देखा 20 minutes है, 12.00 से आगी, कहां तक लिखना है, 12.10pm तक देखना है, त तो that means 12 बज़े से लेके 12 दस तक, शिर्फ 10 मिनिट होते हैं वहाँ तक 10 मिनिट, ठीक है? तो हमने लिखा 10 मिनिट, तो 20 और बुलस 10, कितना हुआ? 30 मिनिट, तो हम कह सकते हैं कि 11.40 एम से 10.00 तक कितना टाइम बास हुआ? 30 मिनिट हुए, ठीक है? 30 मिनिट बास है, अब इसी तरह बीबाट है, बीबाट में क्या दिया? फ्राम 8.45 पी-म तू 10.25 पी-म, ठीक है? अब 8.45 पी-म तू 10.25 पी-म दिया दो, कितना टाइम गुज़रा? 8.45 पी-म से 10.25 पी-म तक, तो step first में हमने लिखा, 8.45 से count करेंगे पहले कहां तक? 9.00 पी-म तक, ठीक है? अब 8.45 से 9.00 पी-म तक, 15 मिनिट होती है, ठीक है? 8.45 से लेके 9 बज़े तक, 15 मिनिट, ठीक है? तो हमने लिखा 15 मिनिट, फिर step second में हम count करेंगे 9.00 पी-म तू 10.00 पी-म, अब 10.00 पी-म से 10.25 पी-म तक, कितना? 25 मिनिट, ठीक है? अब इसको count करें सबको, तो कितना होगा? 1 hour और फिर बज़े 25 मिनिट पलस 15 मिनिट, तो 25 और 15, कितना होगा? 5 अब 10, 0, carry 1, 2, 1, 3, 1, 4, ठीक है? That means 40 मिनिट, तो 1 hour 40 मिनिट, टाइम जो है, वो पास हुआ, कहां से? 8.45 पी-म से 10.25 पी-म तक, अब C part क्या दिया है, मारे बास? C part दिया है, 12.55 ए-म टू 1.30 पी-म, ठीक है? अब 12.55 ए-म से 1.30 पी-म तक, कितना टाइम होगा? ठीक है? 12.55 से 1.00 ए-म तक 5 मिनिट होते हैं, तो लिखा 5 मिनिट है, step second में हम करेंगे, अब 1.00 ए-म से आगे का count करेंगे, तो 1.00 ए-म से लेके 1.00 पी-म तक, यानि रात के 1.00 बज़े से लेके, ए-म कब होता है? रात के 1.00 बज़े, 12.00 के बाद ए-म से टाइब होता है, तो ठीक है, ए-म रात के 1.00 से लेके, दिन के 1.00 बज़े तक, कितना 12 hours? डारेक्ट हम लिख सकते हैं, फिर 1.00 पी-म तो 1.30 पी-म, अब 1.00 पी-म तो 1.30 पी-म कितना होता है? 30 minute होती है ठीक है तो 12 hours पहले हम लिखेंगे 12 hours फिर minute को count करेंगे 30 plus 5 कितना होता है 35 तो हम लिख सकते है 12 hours 35 minute पास है कब से 12.55 am से 1.30 pm तक फिर D part दिया D part में क्या है 4.40 am to 4.40 pm तो direct 4.40 am से 4.40 pm तक यानि रात के जो 4.40 minute है वहाँ से लिखेंगे दिन के 4.40 मिन है हम direct लिख सकते है step first में ही 4.40 am से 4.40 pm तक 12 hours होते है जिसे हमने यहाँ पे लिखा 1.00 am to 1.00 pm तो 4.40 am से 4.40 pm तक कितना होता है 12 hours इपार्ट में हमारे पास क्या दिया है 6.50 pm to 2.30 am ठीक है तो सबसे पहले हम गहाँ जाए 6.50 pm से 7.00 pm तक कॉंट करें सिर्फ 10 minute होते है 6.50 pm से 7.00 pm तक ठीक है फिर 7.00 pm से आगे का कॉंट करेंगे 7.00 pm to 12 midnight ठीक है शाम के साथ बज़े से लेगे अब राज के बारा मज़े तक कितना 8, 9, 10, 11, 12 8, 9, 10, 11, 12 तो कितना हुआ 1, 2, 3, 4, 5 लिखेंगे हम 5 hours ठीक है फिर 12 midnight से कहां 2.30 am तक हमें कॉंट करना है तो 12 midnight से आगे का कॉंट करेंगे कितना होता है 12 midnight के बाद 1 am फिर 2 am और फिर 2.30 am यानि 2 hours और 30 minute ठीक है कॉंट करेंगे पहले 5 hours और 2 hours कितने होई 7 hours अब minute को कॉंट करेंगे minute हमारे पास यहाँ 30 यहाँ 10 30 बिलस 10 40 तो हम क्या सकते हैं कि 6.50 pm से 2.30 am तक कितना टाइम पास हुआ 7 hours 40 minute ठीक है फिर एफ पार्ट हमारे पास यह 9.15 pm से 12.20 am जैसे हमने अभी तक किया तो वैसे हम अभी करेंगे 9.15 pm से कहां जाएंगे पहले 10 pm तक कॉंट करेंगे 9.15 से 10 pm तक कितना होता है 45 minutes होते हैं ठीक है 1 hour में 60 minutes होते हैं तो उसमें तो 15 minutes पहले ही गुज़र चुके हैं हमें 9.15 से कॉंट करना है तो 9.15 से 10 pm तक कितना आएगा 45 minutes आएंगी फिर 10 pm से कहां जाएंगे 12 midnight तक कॉंट करेंगे ठीक है तो 10 pm से 12 midnight तक 10 के बाद 11 11 के बाद 12 तो लिखा हमने 2 hours फिर 12 midnight से 12.20 am तक ठीक है तो 12 midnight के बाद 12 am से बाद 12 midnight से लिखे 20 am तक सिर्फ 20 minute होती है ठीक है तो हम क्या लिखेंगे इनको जब हम add up करेंगे तो देखा हमारे पास 40 हमारे पास क्या दिया है 45 minutes दिये हैं और 20 minutes दिये हैं तो जब हम इनको add up करेंगे तो कितना आएगा 5 और 4 प्लस 2 6 65 minutes और 65 minutes कितना होता है 1 hour 5 minute ठीक है 1 hour और 5 minute तो 2 hour हमारे पास पहले दिये हैं 2 hour और ये 1 hour add करेंगे कितना होगा 3 hour और बाद में बचे 5 minute तो वो लिखेंगे 3 hour 5 minute ये था हमारा आज का math का topic थेंकि